इस वीडियो में मैं आपको उताने वालों फ्रेंड्स के आप जाएं Micromax in to be की मौल फोन में आप दोस्तों वीडियो को डिलीट कैसे कर सकते हैं तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लाश्टे तक देख लीजेगा चैनल पे नहें सस्क्राइब कर दीजेगा इसके लिए देखिए आपको अपने Micromax in to be more phone के दोस्तों app list में आना है app list में आपको एक file के नाम से app मिल जाएगा file बाले app पर click करना है जब दोस्तों देखिए आप file में जाएगे तो file में आपको इस तरी की का interface देखने को मिल जाएगा आपको यह वीडियो का option मिल जाए वीडियो पर click करना है और वीडियो पर देखिए दोस्तों यहाँ पर आपकी phone के सारे वीडियो आजाएगे जिस भी वीडियो को आपको डिलेट करना है यानि कि अगर आपको किसी एक वीडियो को डिलेट करना है तो एक वीडियो डिलेट करने के लिए आपको उस वीडियो पर finger से long प्रेस करना है मझरा finger आपको कुछ दिर उस पर दबा कर रकना है, दबा कर रखेंगे तो वह select हो जाएगा, select हो जाने बाद उपर three dot पर click करना है, फिर आपको यह move to trace पर click कर देना है, फिर आपको यह move file to trace पर click कर देना है, तो यहां से एक video delete हो जाएगा, लेकिन अगर आपको सारी वीडियो को एक बार में ही डिलेट करना है तब देखिए आपको किसी एक वीडियो पर finger से long press करना है वो select हो जाएगा, select हो जारी बाद ऊपर आपको ये 3 dot पर click करना है फिर आपको select all का option मिलेगा, इस पर click करना है अब इसमें आपको फिर से यह 3 dot का option मिलेगा, इस पर click करना है तो इसमें आपको यह move to trace का option मिलेगा, इस पर click करना है और फिर आपको यह move file to trace पर click कर देना है, तो सारा वीडियो यहां से delete हो जाएगा लेकिन दोस्तों यहां से तो delete हो जागा लेकिन दोस्तों permanent जो है अभी आपके phone से ये video delete नहीं हुआ है ये दोस्तों 30 दिनों के लिए trace bin में जाकर save हो गया है तो देखिए दोस्तों अगर आपको अभी ही इसे permanently delete करना है तो इसमें देखिए file के main page पर ऊपर एक देखिए three line का option मिलेगा इस पर click करना है फिर आपको यह trash का option मिलेगा इस पर click करना है अब यहाँ पर देखिए वो सारे वीडियो आ जाएंगे जो कि आपने पिछले 30 दिनों के भीतर delete किये होंगे तो आप देखिए सभी वीडियो को permanently delete करने के लिए आप यह all item के side में इस गोल circle पर click करेंगे सारे वीडियो select हो जाएगा select हो जाने बाद आपको यह delete पर click कर देना है फिर आपको यह delete पर click कर देना है तो आपका सारा वीडियो जह है permanently delete हो जाएगा इस तरीके से आप जो है वीडियो को delete कर सकते हैं आप हमेशा के लिए Micromax से इंटोबी के mobile में करीगा